इकतीस जुलाई को नूह में हुई हिंसा के बाद आज जुम्मे की पहली नमाज है और इस चीज को लेकर के प्रशासन पूरी तरीके से मुस्तैद है। दो सुबह 10 बजे से 1 बजे तक कर्फ्यू में ढील है और 1 बजे के बाद कर्फ्यू लागू रहेगा। और आप देख सकते हैं कि पैरामिलिट्री पूरे नूह में हर जगह, हर गली, हर चौराहे पे की गई है। बाकायदा अत्याधुनिक हथियारों से लैस ये पैरामिलिट्री फोर्सेस को यहाँ पर लगाया गया है ताकि किसी भी तरीके की कोई अप्रिय घटना ना होने पाए, लॉ एंड ऑर्डर को कहीं से भी आ, तोड़ने की कोशिश ना की जाए और अगर कोई ऐसा करता है तो प्रशासन, कानून उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई करेगा। सुबह होते के साथ ही नूह में हर जगह इस तरीके से पैरामिलिट्री फोर्सेस की जो टुकड़ियां हैं वो लगाई गई है। पांच कंपनी पैरामिलिट्री फोर्स एक्स्ट्रा बुलाई गई है जो केंद्र की तरफ से दी गई है जुम्मे की नमाज को सही सलामत अता कराने के लिए, ताकि कहीं भी कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को परेशानी ना हो, तोड़ने की कोई कोशिश ना कर पाए, कानून का कोई उल्लंघन ना पाए। और इसी चीज को सुनिश्चित करने के लिए बाकायदा पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवानों को तैनात किया गया है। अगर कहीं कोई बलवाई यहां आता है, पत्थरबाजी करता है, हिंसा करता है, आगजनी करता है, तो उसको रोकने के लिए बाकायदा आंसू गैस के गोले भी चलाए जाएंगे और उसकी पूरी तैयारी यहां पर की गई। आप देखिए किस तरीके से पैरामिलिट्री फोर्स पूरी तैयारी के साथ फ्लैग मार्च कर रही है नूह के तमाम इलाकों में, मुख्य सड़क पर, चौराहों पर। ये वही जगह है जहां पर धार्मिक यात्रा जब गुजर रही थी तो यहीं से हिंसा की शुरुआत हुई थी और अब गली मोहल्लों से ये जो पैरामिलिट्री फोर्स की ये टुकड़ी है ये अब फिलहाल फ्लैग मार्च कर रही है और सभी को हिदायत दी गई है कि जो जुम्मे की नमाज है वो अपने घरों में ही अदा की जाए, मस्जिद जाने की ज़रूरत नहीं है। ये प्रशासन की तरफ से अनुरोध किया गया है। धारा 144 लागू है, इंटरनेट बंद कर दिया गया है और जो उपद्रवी बलवाई थे उनको गिरफ्तार कर जेल भेजा गया है और 100 से ज्यादा लोगों को डिटेन करके रखा गया और साथ ही उन बलवाइयों की पहचान की जा रही है जिन्होंने हिंसा को अंजाम दिया था और हिंसा के पीछे जो असली मास्टरमाइंड थे। फिलहाल नूह में इस वक्त शांति है, लेकिन आज जुम्मे की नमाज है, तनाव जरूर है, लेकिन इसी तनाव को कम करने के लिए, बलवाइयों पर नियंत्रण करने के लिए, किसी भी तरीके की हिंसा नहीं होने देने के लिए अब इस तरीके से पैरामिलिट्री फोर्सेस की जो तमाम टुकड़ियां हैं उनको नूह में यहां पर फ्लैग मार्च कराया जा रहा है और लोगों को ताकीद किया जा रहा है, चेतावनी भी दी जा रही है कि कोई भी किसी तरीके की हिंसा ना करे और जुमे की नमाज को अपने घर में ही अदा करें। कैमरामैन वीरेंद्र मौर्य के साथ पुनीत शर्मा, TV9 Bharatvarsh, Nuh.